हेलो बच्चों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल RNGK Hub में। आज हम देखने वाले हैं एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका भाषा भारती कक्षा 5 पाठ 22 का संपूर्ण हल, जिसका नाम है उन्नत खेती उत्तम खेती। तो बच्चों अपन इसके बहुविकल्पीय प्रश्न देखेंगे, लेकिन हाँ पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इससे मेरे आने वाले सारे वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचेंगे। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए और ख़ुद भी लाइक कीजिए, ठीक है। अब अपन देखते हैं बहुविकल्पीय प्रश्न। प्रश्न नंबर एक, कम पानी की आवश्यकता किस फसल में होती है? ऑप्शन ए गेहूं, चना, धान, मूंग। इसका आंसर है बी चना। प्रश्न नंबर दो, लोकोक्ति आम के आम और गुठलियों के दाम का सही कार्य क्या है? ऑप्शन आम के भी दाम देना और गुठली के भी दाम देना, आम के दाम नहीं केवल गुठली के दाम देना। सी है दोहरा लाभ प्राप्त करना और डी है दो दाम पर बेचना। तो इसका आंसर है बच्चों सी दोहरा लाभ प्राप्त करना। अब देखते हैं अति लघु उत्तरीय प्रश्न, एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर देना है। प्रश्न नंबर तीन, राजेंद्र ने खेत में कुआं खोदने से पहले क्या कार्य किया? उत्तर, खेत में पानी के स्रोत की जांच करवाई। उसने क्या किया? सबसे पहले खेत में पानी के स्रोत की जांच करवाई। प्रश्न नंबर चार, भूमि की उत्पादकता बढ़ा, बढ़ाने के लिए किसका प्रयोग करना उचित होता है? उत्तर, जैविक खाद का। प्रश्न नंबर पाँच, दिए गए शब्दों का संधि विच्छेद करके लिखिए। और पहला है आवश्यकता अनुसार, तो आवश्यकता धन अनुसार, और बीजोपचार बीज धन उपचार। प्रश्न नंबर छः, अच्छी फसल के लिए किस प्रकार के बीज का प्रयोग करना चाहिए? तो इसका उत्तर है बच्चों उन्नत बीज का प्रयोग करना चाहिए। हमें अच्छी फसल के लिए उन्नत बीज का प्रयोग करना चाहिए। लघु उत्तरीय प्रश्न। प्रश्न नंबर सात, किसानों को खेती के अतिरिक्त मजदूरी क्यों करनी पड़ती है? उत्तर, वे पुराने ढंग से खेती करते थे जिससे उन्हें गुजारे लायक ही उपज मिल पाती थी। इस कारण अधिकांश किसान मजदूरी करते थे। प्रश्न नंबर आठ, सरकार फसल बीमा या मुआवजा राशि कब देती है? उत्तर, प्राकृतिक या अन्य कारण फसल खराब होने पर सरकार बीमा या मुआवजा राशि देती है। प्रश्न नौ, राजेंद्र अपना ऋण कैसे चुका पाया? उत्तर, राजेंद्र ने अपनी जरूरत से बची उपज को समर्थन मूल्य पर बेच दिया। इससे अच्छी रकम प्राप्त कर उसने अपना ऋण चुका दिया। प्रश्न दस, पाठ में आई हुई लोकोक्तियाँ और उनके अर्थ लिखिए। तो पहली दो लोकोक्ति है, आम के आम गुठलियों के दाम। इसका अर्थ है दोहरा लाभ प्राप्त करना। दूसरी है उत्तम खेती मध्यम बान, निष्कट चाकरी भीख निदान। अर्थात इसका अर्थ है खेती करना अच्छा कार्य है, व्यापार मध्यम, फिर नौकरी ना मिले तो भीख मांगकर जीवन यापन करना। प्रश्न नंबर ग्यारह, खेती के साथ साथ ऐसे अन्य कौन से कार्य हैं जिनसे किसान की आय बढ़ सकती है? किसी एक कार्य का वर्णन कीजिए। तो इसमें अपन बच्चों लिख सकते हैं पशुपालन। पशुपालन एक ऐसा व्यवसाय है जो खेती के साथ साथ किया जा सकता है। किसान फसल को प्राप्त करके अपनी ज़रूरत के अनुसार रख लेता है और उसका भूसा अपने पशु के लिए रख लेता है और उसके गोबर से खाद भी प्राप्त कर लेता है। इस तरह उनकी आय बढ़ जाती है। प्रश्न बारह, खेती में उपयोग आने वाले आधुनिक यंत्रों के नाम और उनके कार्यों के बारे में लिखिए। तो आधुनिक यंत्र है, सबसे पहले क्या है, ट्रैक्टर। पहले के ज़माने में गाय बैल से हलों को जोता जाता था, अब ट्रैक्टर से जोता जाता है। तो ट्रैक्टर यह खेती में उपयोग होने वाले आधुनिक यंत्रों में से एक है। इसका उपयोग खेतों में जुताई, रोपण, कटाई और ढुलाई को अंजाम देने के लिए किया जाता है। दूसरा है थ्रेसर। यह फसल से धान निकालने के लिए आधुनिक यंत्र है। तीसरा अपन लिखेंगे कल्टीवेटर। यह खेत की जुताई के काम आता है। अब बच्चों अपन देखते हैं प्रश्न नंबर तेरह। यहाँ पे एक गद्यांश दिया हुआ है जिसमें कि गहन कृषि, विस्तृत कृषि और मिश्रित कृषि के बारे में बताया है। तो आप सब लोग इसको अच्छे से पढ़ लीजिए और फिर अपन इसके क्वेश्चन आंसर लिखेंगे। जैसे कि पहला क्वेश्चन है, भारत आदि देशों में गहन कृषि पर बल क्यों दिया जाता है? इसका उत्तर है, जब खेतों में एक ही वर्ष में दो या दो से अधिक की जाती है तो उसे गहन कृषि कहते हैं।
दो या दो से अधिक फसलें की जाती हैं तो उसे गहन कृषि कहते हैं, इसलिए इस पर बल दिया जाता है। दूसरा है, विस्तृत खेती के लिए कौन सी परिस्थितियाँ आवश्यक हैं? विस्तृत खेती के लिए कम जनसंख्या और विस्तृत खेत होना चाहिए। और तीसरा है, मिश्रित भारत के लिए मिश्रित कृषि क्यों उपयोगी? इसका आंसर है, भारत में मिश्रित कृषि इसलिए उपयोगी है, इसमें उपज के बाद बची चीज़ें इन व्यवसायों के काम आती हैं, जिससे किसान की आय में वृद्धि होती है। प्रश्न नंबर चार, कृषि में सिंचाई के आधुनिक तरीके अपनाएं, अपनाने से क्या लाभ हुए? इसका उत्तर लिखिए आप लोग। कृषि में सिंचाई के आधुनिक तरीके अपनाने से खेतों को पर्याप्त पानी मिला, जिससे फसलों का अत्यधिक फायदा हुआ। अब बच्चों अपन आखिरी प्रश्न देखते हैं, चौदह नंबर का है जो कि निम्नलिखित विषयों में से किसी एक पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। उन्नत बीज, ड्रिप एवं स्प्रिंकलर सिंचाई विधि, रोपण विधि और चौथा है गोबर गैस संयंत्र। तो अपन गोबर गैस संयंत्र पर लिखेंगे। गोबर गैस पर्यावरण के अनुकूल है, ग्रामीण क्षेत्रों के लिए भी बहुत उपयोगी है। गोबर गैस का उपयोग बिजली बल्ब जलाने में भी किया जाता है, इससे बिजली की बचत होती है। गोबर गैस एक ऐसा प्लांट है जिसके माध्यम से हमें भोजन पकाने के लिए ईंधन, खेतों के लिए जैविक खाद और घरों में प्रकाश के लिए ऊर्जा प्राप्त की जा सकती है। तो बच्चों आपका ये पाठ 22 भी पूरा हो गया। इसके सारे क्वेश्चन आंसर मैंने यहाँ पे लिख दिए, आप उतार सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक तो बनता ही है, लाइक ज़रूर कीजिए वीडियो को और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। ठीक है बच्चों, ओके बाय बच्चों।